पाली भाशा में भगवान का अर्थ होता है एक ऐसा वेक्ति जिसने अपने अंदर के सारे विकार, सारे बुराईयों को नश्ट कर दिया लेकिन आजकल के युग में भगवान को परलोकिक वस्तू से तुलना की जाती है बाइदर वे भगवान नाम की कोई चीज होती ही नहीं है ऐसा कौन सा वेक्ति है जिसने कभी जनम ही नहीं लिया हो और जिसने जहर खा के अपना पूरा शरीर या जहर पी के अपना पूरा शरीर नीला कर दिया हो जो अपने आसपास साप को बांधे रखता है, चुटियां में गंगा को बहा के रखता है, और हाँ तीसरी आँख, जिससे वो श्रिष्टी को नश्ट कर सकता है, ऐसा कैसा भगवान हो सकता है, जो अपने ही बनाई रचना को नश्ट करे, नहीं, ऐसा भगवान नहीं हो सकता, तो थोड़ा सा rational, थोड़ा सा scientific हो जाओ ऐसे वेक्तिगी बूचा करो जिसने मानवता का कल्यान किया हो जिसने इंसानियत का कल्यान किया हो जिसके अंदर इंसानियत की भावना हो उसे भगवान कहते हैं imaginary things को भगवान नहीं कहते हैं